नमस्कार, मैं डॉक्टर वाई राखी बोल रही हूँ। कैसे हैं आप लोग? आप लोगों का स्वागत अभिनंदन करती हूँ और जय माता दी ज़रूर बोलिए, जिससे मुझे पता चलता है कि आप लोग बिल्कुल स्वस्थ हैं, बढ़िया हैं। आज कृष्णा की कहानी, घनश्याम की कहानी, ये कहानी आप में से किसी ने मुझे भेजी है, लेकिन दोस्त मैंने इस कहानी में थोड़ा कुछ अलग किया है, क्योंकि ये कहानी मैंने बचपन में भी सुनी थी और मैंने ये भी सुना था कि ये कहानी असली है। तो मैं आपको आज की कहानी शुरू करती हूँ, लेकिन जिन्होंने मुझे कहानी भेजी उनका धन्यवाद। आप लोग कैसे हैं, परिवार में सब कैसे हैं? आज है गुरुवार, यानी कि पुरुषोत्तम मास का थर्सडे। पीले चावल मीठे घर में बनाएं और औरों को भी बांटें। और Instagram पर मेरी सुबह सात बजे से पहले थर्टी सेकेंड की एक वीडियो आती है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो पर डे क्या करना चाहिए वो एक उपाय आपसे चूक जाएगा, और मैं नहीं चाहती कि वो उपाय आपसे चूके, इसलिए आप ज़रूर वीडियो को मेरे Instagram को फॉलो कीजिए। माता रानी की पूजा कैसे करें नवरात्रि में, माँ को कैसे मनाएं, अगर इस तरह के भी मन में सवाल हैं तो मेरा डॉक्टर वाई राखी के नाम से जो चैनल है, एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर वाई राखी, उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें आप, तो बेहद उत्तम रहेगा। चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। दो दोस्त थे, एक का नाम सेवाराम था और एक का नाम मोतीराम था। और नाम से ही देख लीजिए, कहते हैं नाम में क्या रखा है, नाम में ही सब कुछ रखा है। सेवाराम से पता लगता है कि सेवा भाव उसके अंदर था, और मोतीलाल से पता लगता है कि धन दौलत की इच्छा और मोतियों की इच्छा उसके मन में थी। और कहानी में भी कुछ ऐसा ही है। दोनों अपने कंधे पर कंबल लेकर गली गली डोलते, उन कंबलों को बेचते और उन कंबलों से अपना जीवन गुजारा करते। एक दिन वो एक गांव के करीब जा रहे थे, हालत खस्ता थी, पैसे थे नहीं, तो उन्होंने देखा ठंड बहुत है और अपनी ही कुटिया के बाहर बैठी एक बुढ़िया ठंड से कांप रही है। उनमें से सेवाराम ने अपना एक जो बेचने वाला कंबल है वो निकालकर बुढ़िया को दिया और उसकी ठंड से उसे मुक्त कराया। बुढ़िया बेहद ज़्यादा खुश हुई और उन्हें दुआ देने लग गई। भागकर अपनी कुटिया के अंदर गई और एक कृष्ण जी को लेकर आई। बोली, मेरे पास तुम्हें देने के लिए पैसे तो नहीं हैं, ये ठाकुर जी हैं, इन्हें अपनी दुकान पे रखना, खूब सेवा करना, तुम्हारी दुकान दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करेगी। मोतीलाल बोलने लगा, ए बुढ़िया, पागल किसको बना रही है, पैसे नहीं हैं तो मत दे, मना कर दे, लेकिन हम गरीब लोग हैं, हमारे पास दुकान कहाँ है जो हम ठाकुर जी को दुकान पर बिठाएंगे, हम तो गली गली बेच जाकर कंबल बेचते हैं। लेकिन सेवाराम ने बोला, जिसके मन में सेवा भाव थी और नाम भी सेवाराम था, कि कोई बात नहीं अम्मा, तुम बिल्कुल परेशान मत हो, हमें ये कंबल, तुम हमें इस कंबल के कोई पैसे नहीं चाहिए और ठाकुर जी मुझे दे दो, मैं इनकी खूब सेवा करूंगा। ये कहकर वो चले गए और सेवाराम ने उन ठाकुर जी को अपने कंबलों में रख लिया और उनकी बहुत सेवा करने लगा। पहले से ज़्यादा अब उनकी आमदनी होने लग गई, कंबल बिकने लग गए, व्यापार अच्छा चलने लग गया और उन, उनका मन खुश हो गया।
जब व्यापार अच्छा चलने लगा तो उन्होंने एक दुकान ले ली। उस दुकान पे उन्होंने सेवाराम ने ठाकुर जी को रखा और उनकी बहुत सेवा करने लगा। धीरे धीरे एक दुकान से उनकी चार दुकानें बन गई। दिन दुगनी रात चौगनी वो तरक्की करने लगे। अब उनके घर बड़े बड़े हो गए। पहले उनका घर दुकान के पास था, अब उनके घर दुकान से बहुत दूर हो गए। महल नुमा बड़े बड़े घर बन गए, उनका नाम हो गया, वो व्यापारी बन गए। लेकिन सेवाराम हर रोज भगवान की सेवा वैसे ही करता जैसे वो करता था। और मोती मोतीलाल जो है वो हमेशा ये कहता, देखा हमारे भाग्य चमक गए। लेकिन सेवालाल हमेशा एक ही बात कहता, हमारे गोपाल ने हमारा भाग्य चमकाया है, ये बुढ़िया माई ने जो हमें कन्हैया दिया है इसने हमें चमकाया है। लेकिन मोतीलाल हमेशा उसकी बात को अनसुहा कर अन, अनसुना कर देता। सेवाराम के दो बेटियाँ थीं और दोनों की शादी हो चुकी थी, लेकिन मोतीलाल की एक बेटा और एक बेटी थी और बेटे की शादी नहीं हुई थी, बेटी की शादी हो गई थी। जीवन बीतने लग गया। अब उन्होंने अपनी दुकान से अपना घर बहुत दूर और बहुत बड़ा ले लिया। धीरे धीरे उनकी उम्र होती जा रही थी और उनके पास बहुत पैसा हो गया था, लेकिन सेवा राम की तबीयत खराब होती जा रही थी। एकदम डोलते डालते सेवाराम दुकान पर पहुँचा। बोला, मोतीलाल भाई क्या हुआ, तुम आज आए नहीं, तुम एक मिनट के लिए भी लेट हो जाते हो तो मेरा दुकान पर मन नहीं लगता। सेवाराम बोला, कोई बात नहीं, मैं आऊं या ना आऊं, मेरा गोपाल हमेशा तेरे साथ है, वो तेरा साथ कभी नहीं छोड़ेगा। और मोतीलाल ने इस बात को फिर अनसुहा कर दिया। दो चार दिन बाद एक दिन जो सेवाराम है वो दुकान पर थोड़ा और लेट पहुँचा। मोतीलाल ने कहा, तुम फिर लेट हो गए। कह रहे मेरी सेहत सही नहीं है, मेरे को लग रहा है मुझे कुछ आराम करना चाहिए। तो मोतीलाल बोला, नहीं नहीं, तुम दुकान पर आते रहना, तुम्हारे बिना मेरा मन नहीं लगेगा। कह रहे अच्छा। एक दिन क्या हुआ कि सेवाराम दोपहर बारह बजे दुकान पर पहुँचा। आज उसके चेहरे पर चमक थी, चाल कुछ अलग थी, वो बड़ा खुश था। मोतीलाल ने उसे देखकर कहा, अरे वाह, आज तो तुम्हारी सेहत अच्छी लग रही है, आज तो चेहरे में कुछ बात ही अलग है, आज तो चमक ही अलग है, आज तो तुम्हारी चाल ढाल सब कुछ बदली हुई है। कह रहे दोस्त बहुत पैसा कमा लिया, अब मेरी सेहत अच्छी नहीं रहती, मैं दोपहर बारह बजे आऊँगा और पाँच बजे चला जाऊँगा। मोतीलाल ने बोला, कोई बात नहीं, तुम अपनी तबीयत का ध्यान रखो। समय बीतता गया और रोज सेवालाल बारह बजे आता और पाँच बजे चला जाता। एक दिन मोतीलाल के बेटे की शादी पक्की हुई और वो शादी का कार्ड निमंत्रण निमंत्रण देने के लिए जो है पहुँच गए कहाँ, सेवालाल जी के घर। और घर में पहुँचते ही बोलते हैं, भाभी कहाँ है सेवालाल? तो उनकी पत्नी आश्चर्य से देखती है, कहती है, भैया क्या हो गया, आप कैसी बात कर रहे हो? इतने में उनकी दोनों बहुएँ और बेटे भी आ जाते हैं। कहते पिताजी कहाँ हैं? वो कमरे के अंदर जाते हैं पिताजी के कि कहीं तबीयत इसकी ज़्यादा खराब तो नहीं है। तो देखता है वहाँ जो सेवालाल है उसकी तस्वीर पर हार चढ़ा हुआ है। वो कहता है, भाभी ये क्या कर रखा है, तस्वीर पे हार क्यों चढ़ा रखा है? तो उनकी पत्नी कहती है सेवालाल की, क्या हो गया भाई साहब आपको, आप कैसी बातें कर रहे हो, इन्हें गुजरे तो छह महीने हो गए और आपने तो अंतिम संस्कार अपने हाथों से किया है, सब कुछ किया है, और आप हर महीने आते हो, इनके हिस्से का खर्चा हमें दे जाते हो, खर्चा भी आप डबल देकर जाते हो, पैसे आप डबल दे जाते हो, और आप कहते हो कि घबराना मत, वो नहीं है तो क्या मेरा भाई है, मेरा परिवार है, मैं पूरी जिम्मेदारी निभाऊंगा। अब हैरान होने की बारी मोतीलाल की थी। शादी के कार्ड और मिठाई का डब्बा हाथ से गिर गया था और वो अपना सर पकड़ पकड़ के जोर से रो रहा था। कह रहा, क्या अंतिम संस्कार मैंने किया? छह महीने से मैं आपको किराया दे के जा रहा हूं, वो भी डबल। वो सर पकड़ कर रो रहा था और कह रहा था, सही कहता था मेरा दोस्त सेवालाल, मैं हूं ना हूं, मेरा गोपाल हमेशा है। भगवान हरि कृष्ण खुद उसके दोस्त का रूप लेकर उसकी दुकान पर जाते रहे। बारह बजे मंदिर बंद होते हैं, पाँच बजे मंदिर खुलते हैं। बारह से पाँच कृष्ण जी सेवा करने के लिए आते रहे। कौन कहता है भगवान आते नहीं, तुम यशोदा के जैसे बुलाते नहीं। उम्मीद करती हूँ कहानी आपको बहुत पसंद आई होगी। भगवान को पाना कलयुग में और भी आसान है, बस मन से सेवा करते जाओ। कलयुग में प्रभु को पाने का केवल मात्र एक ही रास्ता है, भक्ति दान, भक्ति दान। बोल जय श्री राधे।